इस फिल्म ने पहले दिन कमाए थे छप्पन रुपये। रिलीज के चार महीने बाद शोले की नाक में किया दम। आज हम आपको एक ऐसी फिल्म के बारे में बताने जा रहे हैं जो रिलीज के पहले दिन तो फ्लॉप कहलाई, लेकिन उसके बाद इसने अच्छे अच्छों को पानी पिला दिया। आज फिल्में बहुत बड़े बजट पर बनती हैं, लेकिन उनमें से सभी बेहतरीन रिटर्न पाने में सफल नहीं होती हैं। पहले भी ऐसी फिल्में थीं जो दूसरों की तुलना में ज़्यादा महंगी थीं। हालांकि उनमें से कुछ कम बजट पर बनी हैं और बड़ी हिट बन जाती हैं। ऐसा हमने इस साल मुंजिया और मलयालम फिल्मों जैसे मंजुम्मेल बॉयज, प्रेमलू के साथ देखा। बॉलीवुड में सत्तर के दशक में तीस लाख रुपये के बजट पर बनी एक फिल्म थी जिसने शोले को कड़ी टक्कर दी थी। अड़तालीस साल पहले तीस मई 2024 को सिनेमाघरों में jai santoshi maa नाम की एक फिल्म रिलीज हुई थी। 1975 में इसने अपने बजट से बहुत ज़्यादा करोड़ों कमाए। अपने पहले दिन इस फिल्म ने मुंबई में छप्पन रुपये और तीसरे दिन सौ रुपये का कलेक्शन किया। उस टाइम बिजनेस एनालिस्ट ने इसे एक फ्लॉप फिल्म कहा था, लेकिन आखिर में लोगों से मिली माउथ पब्लिसिटी ने इसे सिनेमाघरों में ज़्यादा दर्शकों को खींचने में मदद की। कुछ ही समय में यह एक बड़ी हिट बन गई। ये फिल्म कम से कम पचास हफ्ते तक सिनेमाघरों में चली। jai santoshi maa को विजय शर्मा ने किया था और इसमें कनन कौशल, अनीता गुहा, रजनी बाला ने काम किया था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पाँच करोड़ रुपये कमाए। हालांकि फिल्म मेकर्स को इसकी कमाई में कोई फ़ायदा नहीं दिखा क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर्स फिल्म लेने को लेकर डाउट में थे। आखिरकार केदारनाथ अग्रवाल और संदीप सेठी ने फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करने का फैसला किया, लेकिन फिल्म के प्रोड्यूसर सतराम रोहरा ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया क्योंकि उन्हें इसकी सक्सेस से एक रुपया भी नहीं मिला था।